आज kanak's kitchen में बनाएंगे सबकी फेवरेट हलवाई स्टाइल भंडारे वाली मसालेदार aloo matar ki sabzi, वो भी बिना लहसुन प्याज के, और सर्व करेंगे गर्मा गर्म अजवाइन की पूरियों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिए एक कप मटर फ्रोज़न वाले, आप चाहें तो ताज़े वाले भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही ये देखिए मैं जो आलू है उसको मैंने छील के ऐसे चॉप किए बड़े-बड़े टुकड़ों में और इनको ना पानी में भिगा देंगे ताकि ये काले ना पड़े। फिर पैन में गरम करेंगे दो टीस्पून तेल। इसमें मैं डाल रही हूँ एक से दो टुकड़े अदरक के और कुछ हरी मिर्ची कम तीखी वाली, इसको भी टुकड़ों में डाल दिया और इसको थोड़ा सा चला लेंगे तीस चालीस सेकेंड के लिए। फिर मैं डाल रही हूँ दो टमाटर बड़े वाले जिसको मैंने ऐसे रफली काटा था। साथ ही मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी सूखी कश्मीरी लाल मिर्ची, मेरे पास थी तो मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास ना हो तो भी चलेगा, आगे आप सूखी वाली मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं। एक टीस्पून नमक भी डाल रही हूँ ताकि सारी चीज़ें जल्दी से पक जाए और इसको अच्छे से टॉस करेंगे, थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। और इसके साथ ही रिचनेस और क्रीमीनेस के लिए मैं डाल रही हूँ थोड़े से काजू और थोड़े से मेलन सीड्स यानी कि खरबूजे के बीज। आप चाहें तो इन दोनों में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास दोनों थे तो मैंने दोनों थोड़े-थोड़े डाल दिए और इसको भी मिक्स करके पकाएंगे तीन से चार और मिनट। ठीक है, ये तो भून गए। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, करीबन आधा से एक कप। इससे क्या होगा, सारी चीज़ें और अच्छे से उबल जाएगी और फिर पीसने में आसानी होगी। तो इसको पानी डाल के ढक के छोड़ देंगे करीबन तीन से चार मिनट के लिए। तो अब तीन चार मिनट अपन वेस्ट तो नहीं करेंगे, तो जब तक ये पक रहे हैं हम कर लेते हैं दूसरी और तैयारियां। तो चलिए पूरी का आटा लगा लेते हैं। बोल में मैंने लिया है दो कप आटा, इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून नमक, एक टीस्पून अजवाइन जिसको अपने हाथों से ऐसे क्रश करके डालेंगे, बढ़िया सा टेस्ट आता है इसका। और साथ ही मॉइस्चर के लिए एक से दो टीस्पून तेल या फिर घी। और इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से पहले मिक्स मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और इसका सेमी सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, हल्का सा कड़क है, नॉर्मली जैसे हम पूरी के लिए गूंथते हैं। तो इसको ढक के साइड में रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए, जब तक हम अपनी बाकी की तैयारी कर लेते हैं। फिर एक बोल में मैंने लिया है आधा कप दही, इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ मसाले, तो आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून भर के कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, दो टीस्पून भर के धनिया पाउडर। फ्रेंड्स क्या होगा ना, धनिया पाउडर से थोड़ा टेस्ट भी बढ़ेगा और गाढ़ापन भी आ जाएगा ग्रेवी में। आधा टीस्पून भर के मैं डाल रही हूँ ज़ीरा पाउडर, और अगर आपको लगे ना आपको थोड़ा स्पाइसी चाहिए तो यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर भी डाल दीजिए। इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे, विस्क कर लेंगे ताकि कोई भी दही में लम्स ना रहे। तो देखा आपने, दही और मसालों का मिक्सचर भी तैयार हो गया है।
दूसरा हिमाम दस्ते में हम कूटेंगे कुछ फ्रेश मसाले तड़के के लिए। तो मैं डाल रही हूँ एक टुकड़ा दालचीनी का छोटा सा, एक छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग और चार से पाँच काली मिर्च के दाने। बस, और कुछ मसाले नहीं लगेंगे। इनको मैं क्या कर रही हूँ, दरदरा कूट लेंगे हिमाम दस्ते में। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फ्रेंड्स इसका, एकदम भंडारे वाले आलू लगते हैं। आप चाहें तो मिक्सी में भी कर सकते हैं, लेकिन ना वो बहुत पाउडर हो जाएगा। और मान लीजिए अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो इसको आप डायरेक्टली डाल दीजिए और बाद में डिस्कार्ड कर लीजिएगा। तो चलिए अब टमाटर का मिक्सचर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, मशी हो गए हैं, पानी काफ़ी सारा एब्जॉर्ब कर लिया है। काजू भी देखिए अच्छे से उबल गए, नहीं तो नॉर्मली क्या होता है काजू उबलते नहीं ना तो अच्छे से पिसते नहीं है। तो ये मिक्सचर अच्छे से पक गया है, इसको ठंडा होने देंगे और इसको फिर ट्रांसफ़र कर लेंगे मिक्सी में। और पानी ऐड करने की वैसे ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, इसका स्मूथ प्यूरे तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया स्मूथ टमाटर का पेस्ट तैयार हो गया। अब मैं कढ़ाई में गरम कर रही हूँ करीबन चार से पाँच टेबलस्पून तेल। आप चाहें तो एकदम डीप फ्राइंग के लिए भी तेल गरम कर सकते हैं। और इसमें हम डाल देंगे आलू। तो पानी अच्छे से निकाल के डालिएगा, आपको चाहिए तो सुखा के भी डाल सकते हैं ताकि छींटे ना पड़े। तो सारे आलू बैच इसमें इसमें डाल दीजिए और इसको फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पे फ्रेंड्स, ठीक है। हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि बाहर की जो कोटिंग है ना हल्की सी क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अंदर से थोड़ा सा कच्चापन भी बाकी रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन बाहर अच्छी सी कोटिंग आ जानी चाहिए। इससे क्या होता है ना, आलू थोड़े और भी ज़्यादा tasty लगते हैं और टूटेंगे नहीं। पर अगर आपको फ्रेंड्स ये प्रोसेस नहीं करना है तो आप आलू कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये देखिए अच्छे से कलर आ गया इसमें, इसको निकाल के साइड में रख देंगे। और फ्रेंड्स अगर आप मटर पनीर बना रहे हैं ना तो भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है, बस यहाँ पे आलू के जगह आपको पनीर को थोड़ा सा शैलो फ्राई करना है, ठीक है। तो ये साइड में रख देंगे। तो अब कढ़ाई में जितना भी तेल था ना एक्स्ट्रा वो पूरा मैंने निकाल दिया, सिर्फ एक टेबलस्पून तेल रह गया है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक से दो तेज पत्ता, थोड़ी सी सूखी लाल मिर्चें जिसको मैंने ऐसे टुकड़े कर लिए हैं, और थोड़ा सा हींग। और साथ ही डालेंगे जो दरदरा कूटा हुआ हम मसाला हमने अभी भी तैयार किया था ना इमाम दस्ते में वो, और इन सारे मसालों को हल्का सा भून लेंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फ्रेंड्स इन सब का। और बस ये भून गए, इनको जलाना बिल्कुल नहीं, और तुरंत ही डाल देंगे टोमेटो का प्यूरे और इसको मिक्स करके पकाएंगे करीबन तीन से चार मिनट के लिए। अच्छा, मान लीजिए अगर आपने कश्मीरी सूखी लाल मिर्चें नहीं यूज़ की है ना टोमेटो के प्यूरे में, तो यहाँ पे बेस में ना तेल में सबसे पहले आप एक से दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल दीजिए, थोड़ा सा उसको भून लीजिए, फिर ये टोमेटो का प्यूरे डालिएगा तो आपका बढ़िया सा कलर आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, इस ग्रेवी में ना हमने प्याज नहीं यूज़ किया है, ठीक है, पर मान लीजिए अगर आपको उसकी कमी लग रही है और प्याज भी नहीं यूज़ करना है तो आप उसके बदले कुछ कैप्सिकम के टुकड़ों को थोड़ा सौटे कर लीजिए और फिर आगे का प्रोसेस सेम रखिएगा, तो भी आपकी जो ग्रेवी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, गाढ़ी और लटपटी सी बनेगी। तो इसको अच्छे से भून लीजिए फ्रेंड्स टमाटरों को, ताकि उसका कच्चापन निकल जाए, और अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसको ढक के भी पका सकते हैं। ये देखिए टमाटर थोड़े से रिड्यूस हो गए हैं, थोड़े से पकना स्टार्ट हो गए हैं, पानी कम हो गया है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम लो कर दीजिए, या फिर मैं तो सजेस्ट करूँगी ऑफ ही कर दीजिए। और फिर यहाँ पे हम डाल देंगे दही का मिक्सचर जो कि हमने तैयार किया था, दही और मसालों का, और इसको लगातार जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे ताकि दही फटे ना, ठीक है। तो इसको लगातार भूनते जाइए टमाटर के साथ, तो दही का कच्चापन भी निकल जाएगा और वो भी पक जाएगी। अच्छा फ्रेंड्स, एक और आपके लिए टिप है, मान लीजिए अगर आप यहाँ पे काजू और मेलन सीड्स जो मैंने आपको बताया अगर वो नहीं यूज़ कर रहे हैं ना गाढ़ेपन के लिए, थिकनेस के लिए, तो जब आप दही का मसाला बना रहे हैं ना तो वहाँ पे एक से दो टीस्पून बेसन भी डाल के बना सकते हैं, तो उससे भी आपकी जो ग्रेवी है बढ़िया सी क्रीमी और गाढ़ी बन जाएगी। ये देखिए दही भी अच्छे से पक गई है, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट कर लीजिए और फिर इसको ढक के पकने देंगे करीबन सात से आठ मिनट के लिए, जब तक ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन ना जाए और सबका कच्चापन ना निकल जाए। तो चलिए चेक करते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से भुन गया है बेस, ऊपर सतह पर थोड़ा सा तेल दिखने लगा है। तो फ्रेंड्स अब अगर आपको यहाँ पे चाहिए ना तो आप घर की मलाई, फ्रेश क्रीम या फिर कुछ लोग मावा भी ऐड करते हैं रिचनेस के लिए, अगर वो सारी चीज़ें अगर आपको करनी है ना प्रोसेस तो यहीं पे कर लीजिए, तो आपकी ग्रेवी और भी रिच और क्रीमी हो जाएगी। तो बेस बढ़िया सा तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे आलू जो कि हमने फ्राई करके रखे थे, और साथ ही मैं डाल रही हूँ ये फ्रोज़न वाले मटर भी, और इसको मिक्स मिक्स करके पकाएंगे पहले एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। अच्छा फ्रेंड्स, अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं ना तो क्या कीजिए, पहले आप बेस में डाल दीजिए फ्रेश मटर और फिर उसको ढक के पकने दीजिए थोड़ी देर के लिए, क्योंकि फ्रेश मटरों को पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। और यहाँ पे मैं एक टीस्पून शुगर भी डाल रही हूँ सारे चीज़ों को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स हमने सिर्फ टमाटर से पकाया है ना तो थोड़ी सी खट्टी हो सकती है ग्रेवी, इसलिए मैंने एक टीस्पून शुगर डाला है। इसको भी मिक्स कर लिया और फिर इसको फिर से ढकेंगे तीन से चार और मिनट के लिए, जब तक ये सारे टमाटर पूरी तरीके से पक न जाए और ग्रेवी थोड़ी सी और गाढ़ी ना हो जाए। चलिए चेक करते हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से ग्रेवी भून गई है, क्योंकि ऊपर रोगन आ गया है, इसका मतलब कि भूनने की निशानी है, और काफ़ी दरदरी सी ग्रेवी बनी है। आप देख सकते हैं एकदम लटपटी कोटिंग कंसिस्टेंसी की है। मेरा तो मुंह पानी पानी हो गया फ्रेंड्स, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप। तो कुछ फाइनल टचेस देते हैं जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। एक टीस्पून रोस्टेड कसूरी मेथी क्रश करके डाल दीजिए हाथों से, आधा टीस्पून गरम मसाला, थोड़ा सा फ्रेश धनिया और एक से दो टीस्पून घी फाइनल फिनिशिंग और शाइन के लिए, और इसको मिक्स करके पकाएंगे एक से दो और मिनट के लिए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, मैं आपको क्या ही बताऊं, ये सब्ज़ी इतनी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि एक बार आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो प्याज लहसुन वाली खाना भूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए और इन्जॉय कर सकते हैं रोटी, पूरी, पराठा या फिर सिंपल बॉइल्ड राइस के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। पूरी का आटा चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा गूँथ लेंगे, एक छोटी लोई निकाल देंगे और इसको बेल लेंगे नॉर्मली जैसे आप पूरी बनाते हैं, छोटी या बड़ी साइज़ की। तो तीन से चार पूरियाँ पहले बेल लीजिए और उसको फिर फ्राई करेंगे मीडियम हाई फ्लेम पे जब तक कि बढ़िया से फूल ना जाए। पूरी तो फ्रेंड्स आप सबको आता है बनाने के लिए। और इन गर्मा गर्म अजवाइन वाली पूरियों को सर्व करेंगे इस सब्ज़ी के साथ। फ्रेंड्स, ये जो सब्ज़ी है ना पूरी के साथ इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है, गज़ब की लगती है। तो ट्राई ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा सारे फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
और फ्रेंड्स, अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल मेथी मलाई मटर की सब्जी देखनी है तो यहाँ पे वीडियो को क्लिक करके चेक कर सकते हैं। चलिए, आप सब अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.